मुश्यत करना अगली राज एक सानी उश्टिय अपए दुश्टि पेशन चुमंगब करेंगे ती एजुकेशन ने हवाला हा सरहाला कैसे मगदेमा कंटिन्यू करें ताली में हवाला हा चुका नवबाजे मैसायल देमा पेश कहते लिकिन यह तमामी प्रॉब्लम्स आनी एक स अगर मैं पाकिस्तान निम्हा चाहरे हैं तो चिक्का औरगनाजेशन जस्तान जो मां डन्ने मुलके इंटरनेशनल औरगनाजेशन बीस था कार करेंगे ताली में हवाला हा जिताइए हवाला मनि अला में का कार इदा बेगे शायद ए दुनिया कोई जा गया बेगे बहले आ आप भी जानते हैं मैं भी जानते हूं मुक्तलिफ औरगनाजेशन जो कम कर रहा है इतने शायद है सायदिया में कुसी भी मूल्क में चायदे लोगनाजीस की शार मेरा करते हूँ जितने हमारे पागिस्तान में हमारे अपने या इंटरनेशनल लेवल पर झाल ने इंजोस मुबाइल के सूरत में आपके पास मौजूद है टिक टॉक वाटसब इस्टाग्राफ फेस्बूक इन सब चीजों से जब तक हम बहार नहीं निकलेंगे और ज़रा सी एहमियत नहीं देंगे का हमें खुद क्या बनना है हम बाकी बहार की चीजों को देंगे इंस्पायर बहु चाहोगे तो हम वेस्टन की तरफ जारें कल्चर की तरफ जारें कल्चर आपको अच्छा नहीं है आपको चाहिए वहां की एजुकेशन चाहिए और दूसरा मसला कि हम यहां पर खुद आगे बढ़ना नहीं चाहरे हम अगले जो आगे उसको पीछे करके से जगा लेना चाह उस्ताद में कहा था एक पूर्ड के एक लाएं डला रोएं और डॉन जो टीजर चाहिए और अगर आपको नुक्सान ना पहुचा रो खुद उससे बड़े बन जाओ तो आपने खुद कर गजा बजाए इसके कि दूसरों को देखे हैं जेलिस होना या पिर उसे इस पैड हो जाना मगर यह पार्ट्शल अटेंशन डिस ओर्डर को एक तरफ करें और अपनी अटेंशन अपने फ्यूजर की तरफ दें उससे बेनेफिट किसी को नहीं होगा सिवाए अपने आपके आप क्या समझते हैं अब मुदवल साब की बाद से इतफा करना है लेकिन ग्रोव करने के लिए आपको सबसे नंबर वन या वैर्नेस तो कम से इंटिरियर सिंद के अंदर इस्पेशली मिर्पोगास के अंदर ग्रोव करने के लिए आपको कि क्या अपनाएंगे किस साइड पे हैं इधायबाद में तरख्की किए करााची हटाई में पूलबाद में इस प्रत्रप्स करकार देभरह करसMattT के लिएलहर इंडियर साइज मिर्पोगास में कुछ नहीं है avoid iz obtी निकलना पड़ेगा हर लैविल पे अचाएंग और 11व पर अट को बताओं कि क्या हाल है कोई हाल नहीं है इंट्रियर सेंगे स्पेशली मिर्पोफास का अब मुझे च्वाइश नहीं है अदिल साब आप चले ठीक है अवेरनेस नहीं है प्रॉब्लम्स है सब कुछ है लेकिन उन तो लोगों में कुछ अवेरनेस प्रियेट की जाए सेशन्स के थूए या किया चाहरे हैं यह हम यह चाह रहे हैं कि हमसे का पबलिक जो यह चाहरे है यह मिर्पोफास की कि वहां पर गौर्मेंट है स्पेशली वह अंकाउंट इल्वेटी के साथ कोई अधारे काइम करें वहां पर नमबर वन नमबर सेकिन यह प्राइवेट सेक्टर जिस तरह कर पार कराची में काम कर रहा है इस तरह कुछ हमाई दर भी थोड़ा बर देहन दे मेरपगास की तरफ भी तो लोगों में कुछ अ स्टूनेंट को करेंगे मारे आग कांसलिंग ना होने की वज़ा से बहुत सारी प्रॉब्लम से हमारे आग कांसलिंग का मतलब समझना भी बहुत जरूरी है मैं लाइव में आज बताना चाहूंगी ऑफकर्स क्योंकि कांसलिंग पर कई प्रोग्राम कर चुके हैं तो लोग क क्या लेना पसंद करों कि pénbucks में जाओ ए यह कांसलिंग नहीं है। सिर्फ उनको एक आप भता रहे हो कि यह खाना पसंद करेंगी आपने मैनीू बता दिया। आपको आपने बताया नहीं फद्ध दीटेल्स में किया उसमें डलेगा मतलत obsession कि किसीज चीज चीज ने बन रहा ह यह यह फील्ड है तो ऐस बच्चे को पता उसने तो फ्रस्ट ताइम नाम सुने उसे तो नहीं पता कि आगे इस फील्ड में फर्दर जाना फृट्ड क्या हैं मैं किस वे में जा सकता हूं अगर इस फीट की तरफ øğra पीड में तो इंटर किसी और फिल्ड में आगे जाके ग्रेडिशेंटि फ्यूद में तो वो बच्छा क्या करेगा क्योंकि जैसे ही वो फीड़् फीड वरकिंच फीड्ड में आएगा तो अगर वो लड़का है तो उसके कि ड मुर्मीन की तरफ से मिलेटमने की परेश और और फिर भीमिलेWD करें सुपर है कि ऑगा करें और अधिका में राड़ा हैर युनम पक्लियर को प्रूमाइब करें बच्छान को भी मेन पौन सुपरिंग को मुझे तरफ चौर्ब फेशॉटर्प लिएकसासद कर डादियолов क्योंकि सेशन तो मुसलसल हो रहे हैं इस टाइप के काउंस्लिंग हम कर रहे हैं यह काउंस्लिंग है तो माजरत के साथ काउंस्लिंग तो नहीं है आप तो बचे के साथ मजाग कर रहे हो कि आप इसे बस फील्ड के नाम रटवा रहे हो और बता रहे हो कि पूछो कि कौन सी फ साइस थोड़ा मुश्किल हो जाएगा अगर मैथ आती तो कॉमसितर चुले जाओ आप इजी और डिफिकल्ट कुछ नहीं होता है इंटरस पर डिपेंड करता है इंटरस्ट पर आप बच्चे को पहली सिखा इस तरह रहे हों कि तो जान चुरानी है तो यह फील्ड है है हकीकत उलत निकलती है और कितनी जाततर बच्चे पूरा पढ़ने के बाद ही जानते हैं कि वह परह कहा है रोने एज़िए लिए अच्छा पर डॉक्त बन गया मतलब कहने का यह है कि उसको डॉक्त नहीं पना था बड़े नाम वहचूत है फूट साइंटिस्ट फूट साइ मैं जो करना चाना मैं करूं और आज आप उसको फूट साइंटिस के नाम से नहीं पचानते हैं आज वह माना फेशन डिजाइनर है आप उसकी ऑफिसे उसकी पेंटिंग्स चेक करें जाके मतलब वो एक आर्टिस्ट था वो एक बड़ा पब्लिक स्पीकर था आप कहां कि ज अगरना सेशन को आपने बाउं करते हैं वरना यह नहीं होंगे कैसे होंगे आप जब बच्छा करा से पहुंच रहा है एड में पहुंच गया सब्जेक्स के साथ इसका एक एक एग्जैमिनेशन और होना चाहिए उसके अवाम फिल्ड्स की आपने डिटेस दीवी हो और उस क्या फाइदा होगा पैसे और भी पैसे से पैसे मिलेंगे पैसे हर फिल्ड के अंदर है कोई फिल्ड वाला गरीब नहीं रहा और हर फिल्ड में करोरी पती लोग मोजूद है पैसे मैंतर करता है कि आपका इंट्रेस्स क्या है राइट परसन ऑ दा इस जोब आप लोग कहते तो वह बाउंड होगी, और ही कर सकते हैं, वह कहते है न, चाइनिस कहता है कि जर्णी ऑफ थाउजन माइस, स्टार्ट स्टार्स रम ए सिंगल स्टेप, आप पहला कदम ले, आगे खुद्बा खुद सफ़ा चलेगा, बिल्कुल, और यह तो मैं फिर कहूंगी कि कुदरत का न यह हमारा सबसे बड़ा मसला है, कि हम आइडिया शेरिंग करते हैं, हम कॉन्फलूट करते हैं किसी बात को, लेकिन अमली तोर पर अपनी जिन्दगी में ऐसे मसरूफ हो जाते हैं, जैसे यह कोई बात हुई नहीं थी, अमली तोर पर बाकाइदा हमारे जिन्दगियों में अगर यह अमल आ गया, कि हमने एडिकेशन के लिए बाकाइदा एक हल निकालने के लिए सोच लिया और हमने डिसाइड कर लिया, मैं समझती हूँ कभी-कभी में जब सोशल मीडिया की चलें बात करते हैं, सोशल मीडिया की तरफ या बाकी तमाम चीज़ों को देखती हूँ एक छोटा सा नेगेटिव पॉइंट आ जाए ना, पबलिक उसे इतना रेस करती है कि बस हकूमत के कान क्या हकूमत खुद हिल जाती है, कि यार क्या हो रहा है यह, वो नेगेटिविटी है, जिसे पबलिक बहुत जल्दी रेस करती है, मैं कभी-कभी सोचती हूँ कि काश हम हमें ये पावर हम इस तरह इस्तामाल करें कि अपने लिए यगजा होकर, मुतहिद होकर तालीम के लिए आवाज उठाएं, अपने स्लेवस के लिए आवाज उठाएं, अपने करियर, अपने फ्यूचर के लिए आवाज उठाएं, लेकिन उस वक्त पबलिक डाउन हो जाती क्यों student power की बात की जाए आप एक छोटे से नुक्ते को दे कर ये भी वही बात होगे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि हमारे सर जब आये थे class में मुझे याद है स्टिल सर अली तो वो एक paper लेकर आये थे और वो paper उसमें एक dot बना था black नोने one by one सब से पूछा के बेटा ये क्या है और सब ने कहा ये black dot है सर इट से black dot फिर जब वो सब से पूछ के पीछे हटे तो कहा के आज मैं जान चुका हूँ कि आप सब negative thinker भाई क्यूं कहा मेरे हाथ में ये white paper इतना बड़ा नजर नहीं आ रहा है लेकिन हाँ उस पे छोटा बना हुवा black dot आपको नजर आ रहा है कहां ये सोच बदलनी है काश के मैं इंतजार कर रहा था मेरे student में से कोई कहे कि sir आपके हाथ ने एक white paper है जिसको भी इखा रहा था कि ये क्या है ये क्या है तो सब कह रहे थे ये dot है black dot है तो इस black dot को छोड़ो और white paper की तरफ आओ positivity को forward करो प्लीज हम सोचल मीडिया पे भी मैंने देखा है कि negativity को हम फौरी तौर पर forward कर रहे होते हैं तो अगर हम यहाँ awareness की बात करते हैं यकीन जानी है अगर एक chain बन जाए हम मिलकर कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं अगर आवाज उठाना चाहें और change होगा भी अगर हम खुछ चाहते हैं वही बात आगए will power की awareness के लिए हम मजीद वहाँ अगर बात करते हैं मेरपूर खास के especially तो आप क्या समझते हैं उन्होंने तो अपने हिसाब से एक suggestion दी और अपने ideas शेर कि आप क्या कहेंगे इस बारे में किस तरह से awareness हम आगे जारा वह पहुंचा सकते हैं जो अभी education में चल रहे हैं वो उनको में थोड़ा सा उनके मेरपूर खास city में जो बच्चे पढ़ रहे हैं या जो पढ़के फारी होते हैं मैट्र के बाद या डॉक्टर इंजियर बना तो वो दूसरा शेयर का रोक करते हैं ना उनको थोड़ा सा रोकने के लिए वह मुक्य पेदा किया जाए जिससे कि तो चेंज आए उनके अंतर इस्पेशली के वहाँ पर कॉलीज बनाए जाए मैडिकल में इस्पेशनly इं जिरिंग कॉलीज बनाए जाए लॉक वक्री बनाए जाए जिससे कि बच्चे वहीं बैठ कर तालिम हासिल करें चाहे वो बच्चों के चेंज आए इसे दिल साब मेरपूर खास भी खास फोकस है उसका भी में अदारे हनाम नहीं लेना चाहूंगे लेकिन मुक्तलिफ इदारे हैं जिनका फोकस मेरपूर की तरफ भी है तो वो क्या कर रहे हैं आप लोग क्या समझते हैं कि प्राइविटली भी चुक अगर हम वहां मेरपूर खास पे बनवाएं तो ऐसे कुछ आइडियास पे काम हो सकता है अगर डिफरेंट ऑगनाइसेशन वहां काम करें और आप जिसे रिहाईशी वहां के उनको यह आईडिया या उनको फोर्स करें तो आप क्या समझते हैं कि इससे कितनी बैतरी आसकती ह कि अगर प्राइवेट सेक्टर वहां पे अपने यूनिट्स वहां बना दी जाएं यह सेक्टर खोल दे एजूकिशन के हवाले वह उसका सब्सक्राइब के उपर चेक बैलेंस के साथ मेडिकल एंड इंजिनिंग का शोबा बना दिये जाए तो लाजबी बात फिर कौन आए ही हैं वहां के जो बच्चे हैं डेफिनिटली उनको बहुत प्राइब्लम होती है जब वो दूसरे शेर में आते हैं यहां गर अंदरूने सिंध की बात हो रही है तो वैसी बलुचस्तान के भी यहां बच्चे आते हैं तो वो भी काफी उनको तो बहुत प्राइब्लम्स हो होता है यहां student university में adjust करने में उनको बहुत टाइम लगता है अपने आपको मनवाने में थोड़ा टाइम लगता है जाहर है यहां की तालीम चुकि बहुत आगे forward हो चुकि उनके निस्पत यह एकसा तालीम ना होने के नुकसानात ही आप मस्मिल स्लेह साब अगर कोई बच्चा न रोने सिंठ से या पनजाब कीइंट्रीडião साइट से अगर वो आरा है और उसे नहीं पता हाला कि वो भी मैटरिक पर चुका है वो इंटरिक कर चुका है वो इनिवर्सिटी की कशूर क्या है कि उसको वो नालेज उसको वो एड्यकेशन प्रवाइड नहीं की करें देखिए उसका अपना जाती कशूर नहीं है कुसूर जो है इवर्बर अटेंशन का है अभी मैं बनाओ वो बुरा हाल हो रहा है कि बजाए इसके मेरपुखास में स्कूल खोले जाए लार आपको मेरा स्कूल बन कराना आके बन ना कराओ आप सामने गवर्बर इसकोल इतना अच्छा कर दो कि स्टूड़न कुदी मूव कर जागा वाप जब एज़केशन फ्री है नहीं हम तो पैसे लेते था अगर वह बच्चे फ्री में यह जा रहें पैसे दे क्या रहें मतलब ह पैसा किसी को ब्रान लगता अब क्या कर दी गवर्मेंट कुछ इसूस लेकर आगी प्राइवेट सेक्टर के लिए क्या इसूस लेकर आगी एक तो हम स्कूल वाले बदनावग कुछ दो चार बड़े स्कूल होंगे जिनको जिन्रों ने गलत किया होगा पैरेंस के साथ ज़ को फरोग दे रहे थे इन सब के ओपर एक साथ अटेक किया गया गया गवर्मेंट की तरफ से और पैरेंट्स की तरफ से मिसाल के तौर पे कुछ रूल्स इस तरह से पास हुए कि जो स्कूल अपने महले के अंदर लंग करने वो स्कूल रोड पर आन चाहिए महले के स्कूल बंद के जाए 90% अफ दे स्कूल तो महले के अंदर है आपकी गवर्मेंट स्कूल किसी काम के नहीं बैठने को डेस्ट था नहीं आप है प्राइवेट सेक्टर अपने के बताविए तो महले का स्कूल तो परेंट्स अफोर्ड नहीं कर पता पता है तो वैसे ही तालीम को प् एजुकेशन फिर लॉस में बजाया इसके के एजुकेशन खुलते है श्कूल बंद होते चले देएंगे फिर आपने रोड पर भी कुछ लगा जीए रूल्स के 100 स्कूर फूट चौरा रोड होना चाहिए जगह भी 400 कस्ट बढ़ी होनी चाहिए रूल्स के आप बजाया इस बजाया उल्टा पीछे पुछ करे जा रहेगी गवर्मेंट पॉलिसी जो है जब तक स्कूल की फेवर में नहीं बनेंगी उल्टा आपको हैरत होगी अगर नोटिफिकेशन बनेंगी बहुत बहुत नेगेटिव लेंगिश यूस की जा जी स्कूल के लिए मिसाल के तौर प कोई कोई मिलती है कोई नहीं मिलती बुक्षोब आमें खुवार करता है अगर आपके पास से मिल जाए हम वहां से ले लेंगे सेम प्राइस पर इसकूल से देनी चुरू करती तो स्कूल के ओपर जो लास्ट लोटिफिकेशन आया उसमें लिखावा था कि स्कूल इस डूई आप एक एजुकेशनिस्ट के लिए स्कूल इंडस्ट्री के लिए असादवा के लिए रॉबर का वर्ड यूज कर लें फिर उनका क्या जो हुगोमत में बैठे में लोग जो वागई कर रहे हैं उनको आप पूछ भी नहीं रहे और जो बैड के बच्चों से बहुत नॉमि को भी पुश करने की जरूरत है और खुदारा निजाम को बैतर करने की जरूरत है इस निजाम के साथ तालीम आगे सांस नहीं ले सकती वो इसलिए है क्योंकि हमारे पास सिर्फ और सरफ ऐसे ही स्टूडेंट प्रोड्यूस होंगे स्टूडेंट आगे बढ़ते रहेंगे जो सिर्फ तालीम में रटा करके आगे डिग्री हासिल करेंगे बाखुदा उस डिग्री की कोई फिर्वाल्यू नहीं होगी क्योंकि उसके पास नौलिजी नहीं उसे नहीं पता उसने क्या पढ़ा तो वो क्या आगे फर्दर कर दीनियों करेंगे एक छोटे से ब्रेक का ट